नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant को ईडी का तीसरा समन 9 सितंबर को पेश होने का निर्देश। जमीन घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को तीसरा नोटिस जारी किया है। जानकारी के मुताबिक ईडी ने फिर से 9 सितंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए Ranchi स्थित क्षेत्रीय कार्यालय में उपस्थित होने को कहा है। उधर Cm Hemant ने पहले ही ईडी के समन को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे चुके हैं। उन्होंने समन को असंवैधानिक एवं दुर्भावना से प्रेषित बताया था। Cm Hemant सोरेन ने ईडी के समन को दुर्भावना से प्रेषित बताते हुए सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है, जिसमें उन्होंने न्याय एवं कानून मंत्रालय और ईडी निदेशालय को प्रतिवादी बनाया है। हालांकि इस मामले में अभी तक अदालत में सुनवाई की तारीख तय नहीं हुई है। ज्ञात हो कि बीते वर्ष भी जांच एजेंसी ने अवैध खनन मामले में Jharkhand के मुख्यमंत्री को पूछताछ के लिए बुलाया था। ईडी ने जमीन घोटाला मामले में सबसे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को 14 अगस्त को समन जारी किया था। इसके जवाब में मुख्यमंत्री ने समन को असंवैधानिक एवं दुर्भावना से प्रेषित बताया था और समन वापस लेने को कहा था। डुमरी की जनता ने परिवर्तन का बनाया मन, बाबूलाल मरांडी। डुमरी उपचुनाव में एनडीए का प्रचार अभियान जोर शोर से चल रहा है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने संकल्प यात्रा को बीच में रोककर डुमरी उपचुनाव के प्रचार अभियान में पूरी ताकत झोंक दी है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि Hemant सरकार के खिलाफ जनता का आक्रोश साफ झलक रहा है। क्षेत्र की जनता परिवर्तन का मन बना लिया है। सभी छह मंडलों में बूथ स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन के बाद अब गांव-गांव संपर्क अभियान पर पार्टी ने जोर लगाया है। शुक्रवार को बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने गिरिडीह के सराखो मंडल के दर्जनों गांव का दौरा कर लोगों से एनडीए प्रत्याशी यशोदा देवी के पक्ष में मतदान करने की अपील की है। इंडिया कोऑर्डिनेशन कमेटी में Jharkhand के Cm Hemant समेत 14 सदस्य शामिल। विपक्षी गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance India ने समन्वय समिति, चुनाव अभियान समिति समेत तीन कार्य समूहों का गठन किया है। इसके तहत कोऑर्डिनेशन कमेटी में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत 14 सदस्यों को शामिल किया गया। कोऑर्डिनेशन कमेटी के अलावा campaign committee, working group of social media और working group of research committee का भी गठन हुआ है। इस दौरान विपक्षी दलों ने जल्द ही जनहित से जुड़े मुद्दों पर जनसभाएं आयोजित करने का भी संकल्प लिया है। बता दें, आईएनडीआईए ने 14 सदस्यीय कोऑर्डिनेशन कमेटी की घोषणा शुक्रवार को मुंबई में हुई। इस कमेटी में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा कांग्रेस के केसी वेणुगोपाल, एनसीपी के शरद पवार, डीएमके के टीआर बालू, शिवसेना उद्धव गुट के संजय रावत, राजद के तेजस्वी यादव, टीएमसी के अभिषेक बनर्जी, आप के राघव चड्ढा, सपा के जावेद अली खान, जेडीयू के ललन सिंह, सीपीआई के डी राजा, नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला, पीडीपी के महबूबा मुफ्ती और सीपीआई के एक सदस्य को शामिल किया गया है। सिद्धि विनायक पहुँचे Cm Hemant, दर्शन कर Jharkhand वासियों के लिए मांगी मन्नत। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ मुंबई सिद्धि विनायक मंदिर दर्शन के लिए पहुँचे। दोनों ने वहां पहुंचकर पूजा अर्चना की है। उन्होंने सिद्धि विनायक मंदिर का ट्विटर के जरिए एक वीडियो भी शेयर किया, जिसमें लिखा, मुंबई में विश्व प्रसिद्ध सिद्धि विनायक मंदिर में पूजा अर्चना कर Jharkhand वासियों की सुख शांति और समृद्धि की कामना की। गणपति बप्पा मोरया, मंगलमूर्ति मोरया। ईडी ने विष्णु अग्रवाल, छवि रंजन समेत 10 को बनाया मुख्य आरोपी। Ranchi जमीन घोटाला मामले के तहत Cheshire home road deal case में ईडी ने चार्जशीट दायर कर दी है। इस चार्जशीट में 10 लोगों को आरोपी बनाया है, जिसमें विष्णु अग्रवाल, छवि रंजन और प्रेम प्रकाश का भी नाम शामिल है। बता दें, जमीन घोटाले से जुड़े Cheshire home road deal case में ईडी ने शुक्रवार को चार्जशीट दायर कर दी है। Ranchi के चेशायर होम रोड स्थित एक एकड़ की जमीन खरीद बिक्री मामले में ईडी के विशेष न्यायाधीश दिनेश राय की अदालत में अभियोजन शिकायत दाखिल की गई है। Ranchi के न्यूक्लियस मॉल के मालिक विष्णु अग्रवाल, Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन, प्रेम प्रकाश, राजेश राय, भरत प्रसाद, इम्तियाज अहमद, अफसर अली, मोहम्मद सद्दाम, लखन सिंह, पुनीत भार्गव के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई है। राजस्थान में Jharkhand से नाबालिग की तस्करी के आरोप में दो गिरफ्तार। Jharkhand की नाबालिग की तस्करी करने वाले दो आरोपियों को राजस्थान में गिरफ्तार कर लिया गया है। पड़ोसी ने ही शादी कराने के नाम पर जबरदस्ती नाबालिग और उसकी मां को राजस्थान के कोटा ले गया था। बता दें, Jharkhand से राजस्थान के कोटा जिले में एक नाबालिग की तस्करी के आरोप में दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। लड़की की शिकायत पर पुलिस ने तस्करी और अन्य धाराओं के तहत मामला दर्ज कर आरोपी राजू और रवि को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि तीसरा आरोपी ललित फरार है। आरोपियों ने नाबालिग और उसकी मां को आठ दिन तक कोटा में एक कमरे में बंद रखा था। पीड़िता ने किसी तरह बचपन बचाओ आंदोलन हेल्पलाइन को सूचना दी, जिस पर साइबर सेल प्रभारी प्रताप और पुलिस अधीक्षक शरद चौधरी से संपर्क कर मामले की जानकारी दी गई। Jharkhand में सूख रहे तालाब, नहीं बढ़ा भूगर्भ जल स्तर। Jharkhand में इस वर्ष सामान्य से अड़तीस प्रतिशत कम वर्षपात की वजह से 24 में से 20 जिलों की स्थिति बेहद ही खराब है। धान की फसल को जबरदस्त नुकसान हुआ है। वहीं तालाब, डोभा, पोखर, कुआं, चापाकल या तो सूख गए हैं या सूखने की कगार पर हैं। Ranchi जिले में भी सामान्य से इकतालीस प्रतिशत कम वर्षा हुई है। इस वजह से ज़्यादातर तालाबों में पानी नहीं के बराबर है। बता दें, भूगर्भ जल स्तर नहीं बढ़ने से गर्मियों में सूख गए चापाकलों में अभी तक पानी आना शुरू नहीं हुआ है। पहले जो चापाकल गर्मी में लेयर नीचे चले जाने से महीनों डेढ़ महीने के लिए सूख जाते थे, उसमें भी मानसूनी वर्षा के साथ पानी आना शुरू हो जाता था।
इस बार ऐसा नहीं हो रहा है। Ranchi के किशोरगंज के रहने वाले कौशल बताते हैं कि अब सितंबर शुरू हो गया है, लेकिन किशोरगंज, सुखदेव नगर और हरमुख के बड़े इलाके में चापाकलों में अभी भी पानी नहीं आया है। उर्दू शिक्षकों के रिक्त पदों के आकलन में जुटी सरकार। Jharkhand सरकार सरकारी स्कूलों में खाली पड़े उर्दू शिक्षकों के पदों का आकलन करने में जुट गई है। संयुक्त बिहार के समय वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में चौवालीस सौ एक उर्दू शिक्षक वैसे प्राथमिक और मध्य विद्यालय के लिए सृजित किए गए थे, जहां 10 या उससे अधिक संख्या में उर्दू भाषी छात्र पढ़ते हैं। अलग राज्य Jharkhand बनने के बाद शिक्षक नियुक्ति नियमावली में उर्दू शिक्षक के पदों के लिए स्नातक और इंटर प्रशिक्षित दोनों को इस पद के लिए योग्य माना गया। बता दें, राज्य में छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया जैसे ही शुरू हुई, उर्दू शिक्षकों की मांग भी तेज होने लगी है। युवा खेल और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हफीजुल हसन के अनुसार उर्दू शिक्षकों की बहाली छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली के बाद किया जाएगा। डुमरी उपचुनाव में सिर्फ झामुमो नहीं, सहयोगी दलों की भी होगी परीक्षा। डुमरी विधानसभा उपचुनाव में जेएमएम के साथ सहयोगी दल भी प्रचार में उतरे हैं। पार्टी प्रत्याशी बेबी देवी के लिए चुनाव प्रचार में आरजेडी और कांग्रेस के मंत्री के साथ साथ पार्टी पदाधिकारी जनता से वोट मांग रहे हैं। झामुमो नेता जगन्नाथ महतो के निधन से खाली हुई डुमरी विधानसभा सीट पर 5 सितंबर को मतदान और 8 सितंबर को मतगणना है। डुमरी की जनता के दिल में इस बार क्या है, यह तो 8 सितंबर को ही पता चलेगा। बता दें, इस विधानसभा चुनाव की जीत या हार से हेमंत सोरेन सरकार की बहुमत की सरकार पर कोई खासा असर नहीं पड़ेगा। इसके बावजूद डुमरी उपचुनाव बेहद ही खास है। ओरमांझी तिहरे हत्याकांड में 8 आरोपी गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के ओरमांझी थाना क्षेत्र गुरुवार को हुए तिहरे हत्याकांड को अंजाम देने में शामिल 8 आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सुअर के द्वारा फसल नुकसान किए जाने के बाद हुए विवाद में तिहरे हत्याकांड को अंजाम दिया गया था। रात भर चली छापेमारी में पुलिस ने 11 में से 8 आरोपियों को धर दबोचा है। बता दें, ओरमांझी में झानेश्वर, उसकी दो पत्नी सरिता और संजू देवी की गुरुवार को उसके गोतिया वालों ने ही मिलकर हत्या कर दी थी। 21 और 22 सितंबर को Jharkhand दौरे पर रहेगी निर्वाचन आयोग की टीम। लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटी भारत निर्वाचन आयोग की टीम 21 और 22 सितंबर को Jharkhand दौरे पर आने वाली है। इस दो दिन के दौरे पर चुनाव आयोग के द्वारा लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर की जा रही तैयारी और मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्यों की समीक्षा करना है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि 21 सितंबर को राज्य के सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी और उपायुक्तों के साथ आयोग की बैठक होगी। वहीं जमीनी हकीकत जानने के लिए फील्ड विजिट का कार्यक्रम तय है। 16 और 17 अगस्त को Jharkhand दौरे पर भारत निर्वाचन आयोग की आने की तैयारी थी, मगर ये उस वक्त स्थगित हो गई, जिसके बाद समीक्षा बैठक की नई तारीख तय की गई है।
Jharkhand में 236 करोड़ की संपत्ति कुर्क। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने Ranchi भूमि घोटाला मामले में Ranchi में चेशायर होम रोड, पुगरू और सीरम में स्थित एक सौ इकसठ पॉइंट छः चार करोड़ रुपए के तीन भूमि को अस्थायी रूप से अटैच किया है। भू राजस्व विभाग के अधिकारियों की मिलीभगत से भूमाफियाओं के पक्ष में फर्जी तरीके से इन भूखंडों का म्यूटेशन किया गया है। ईडी ने आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत प्रदीप बागची, विष्णु कुमार अग्रवाल, भानु प्रताप प्रसाद और अन्य के खिलाफ Jharkhand पुलिस और पश्चिम बंगाल पुलिस द्वारा दर्ज कई एफआईआर के आधार पर तीन भूमि घोटाले मामले में जांच शुरू की थी। चारा घोटाले में बढ़ेगी लालू की सजा। Jharkhand हाई कोर्ट में लालू प्रसाद यादव की सजा बढ़ाने को लेकर सीबीआई की याचिका पर अब 27 सितंबर को सुनवाई होगी। सीबीआई की ओर से देवघर कोषागार से अवैध निकासी मामले में लालू प्रसाद की सजा बढ़ाने की मांग की गई है। याचिका में कहा गया है कि देवघर मामले में जगदीश शर्मा को अधिकतम सात साल की सजा मिली है, जबकि लालू प्रसाद यादव को तीन साल पाँच माह की सजा मिली है। चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद यादव उच्च षड्यंत्र में शामिल थे, इसलिए उन्हें भी अधिकतम सात साल की सजा दी जानी चाहिए। Jharkhand में 6 सितंबर तक हल्की बारिश के आसार। राजधानी Ranchi समेत पूरे राज्य का तापमान बढ़ने लगा है। दिन भर की तेज धूप ने लोगों का पसीना निकाल दिया है, जबकि कुछ दिनों पूर्व तक हुई वर्षा के कारण राजधानी का न्यूनतम तापमान 20 डिग्री के आसपास था। तापमान कम होने पर रात में लोगों ने चादर तक निकाल ली थी। अब 2 सितंबर को उत्तर पूर्वी भाग, देवघर, dumka, गोड्डा, पाकुड़, जामताड़ा, गिरिडीह व साहेबगंज के साथ साथ मध्य भाग, Ranchi, रामगढ़, हजारीबाग, बोकारो, गुमला व खूंटी में हल्की व मध्य दर्जे की वर्षा हो सकती है। इन क्षेत्रों में मौसम विभाग ने मेघ गर्जन और वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया है। पीएम श्री स्कूल के लिए Jharkhand के 8000 विद्यालयों ने दिया आवेदन। राज्य में पीएम श्री स्कूल के लिए 8000 विद्यालयों ने आवेदन जमा किया है। 31 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन जमा करने की तिथि निर्धारित की गई थी। पीएम श्री स्कूल योजना की शुरुआत पिछले वर्ष सितंबर में की गई थी। इसके तहत देश भर के 14,500 स्कूलों का चयन किया जाएगा, जिसमें लगभग 9000 स्कूलों का चयन हो गया है। प्रत्येक राज्य से अधिकतम कितने स्कूलों का चयन किया जा सकता है, इसकी संख्या पूर्व से निर्धारित है। प्रत्येक प्रखंड से अधिकतम दो विद्यालय का चयन किया जा सकता है। इसमें एक प्राथमिक व एक माध्यमिक विद्यालय शामिल है। Jharkhand से अधिकतम 528 विद्यालय का चयन हो सकता है। राष्ट्रीय स्तर पर विद्यालयों का चयन किया जाएगा। धन्यवाद।